आप सभी को मेरे प्रणाम आज ओंकार प्रणायं ओंकार अध्धान तुद्धीत प्रणायं करेंगे। ओम अ उ मा तीनो अक्षराई अ उ कम उच्चरण करके मकार ज्यादा समय तक उच्चरण करना पड़ेगा। उच्चरण करते समय में तांत का तांत टच्च स्परिशन होना चाहिए. ओंकार प्राणायम से ब्रैन में पूर वैपरिशन होता है. मानसीक बीमार कम होकार मस्तिस्क का स्मरण शक्ति बढ़ते है. अध्यात्मिक उन्चाई पहुंचने के लिए बहुत मदद करता है. अमारा मुँपे सू पसन्नता आता है. शांती मिलता है. तृताप, दुख, थनाव, बेचैनी, सबी कही प्रकार का बिमारी दूर हो जाता है. चुटकार मिलता है. कई प्रकार के बिमार के चुटकार मिलता है. इसलिए ऐसा हाथ ज्ञानमुत्र और चिनमुत्र से रखकर, आक बंद करके, गहराई से स्वास लेकर, अम् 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 अईसा दस वार ओंकार उच्चरण करके, अम् मानसिक रूप, मानसिक रूप से वो नादम को सुनना पड़ेगा, उस नाद के अनाहत नाद कहते, बीतर में वुंकार का अवाज गुंजते है, चारु तरब शान्ती पहलाते है, पूरा हर कोश्य वैब्रेशन ओकर शरीर का शरीर की नया शक्ती देते है, ओम् ओम् शान्ति ही, शान्ति ही, शान्ति ही, ऐसा दस बार करके, दुबारा, तोड़ा समें तक मोन ध्यान उकर दुबारा प्राणायम करना बड़ेगे। ये भूंकार प्राणायम उद्गीत प्राणायम है। अन्यवाद।